इस वीडियो में हम लोग सेखेंगे फ्रीज की वायरिंग, बॉक्ष टाइप रिले के साथ फ्रीज की वायरिंग, यानि अगर बॉक्ष टाइप रिले लगा है किसी फ्रीज में, तो उसकी वायरिंग आप कैसे कर सकते हैं, बड़े यास्यान तरीके सी, इसमें जो पार्ट है हमारा इसका नाम है दोर स्विच में प्रियोग होने वाली यह स्विच होती है दोर स्विच का कारी यह होता है कि जब फ्रिज का दर्वाजा खोलते हैं तो उसके अंदर का बल्ब जल जाता है जैसे ही दर्वाजे को बंद करते हैं तो उसका बल्ब बंद हो जाता है इसके ला इस प्रकार सी यह बोक्स ट्रेले में दो पॉइंट ताट जोडने के लिए होते हैं जिसमें एक नाम होता यलटू और एक का नाम होता यलवन तो इनवी सब के हम वाइरिंग पूरी गंप्लीट इस वीडियो में सीखेंगे तो स्वागत हैं आपका अमारे चैनल एमाई टेकनिकल में हाँ पर हम लोग इस की box type रेले के साथ पूरी complete wiring से केंगे तो wiring में सबसे पहले सुरू करते हैं neutral के साथ कोई भी wiring करना चीए तो जब neutral के साथ सबसे पहले सुरू करते हैं तो neutral के wire को सबसे पहले direct thermostat के किसी एक point में जोड़ा गया होता है यानि कि सबसे प प्वाइंट होता है यह जो बलब का अगला प्वाइंट है इसको फेस में दे दिया जाता है जैनी निव्यूटल डायरेक्ट थर्मो इस्टेट के किसी एक point में जिस point में गया वहीं से डौर सुच को और डौर सुच का अगला बलब को और बलब का अगला फेस को देखे और दब के जब यह अंदर जाता है ति एक पॉइंट दूसरे से नहीं मिल पाता है इसलिए सप्लाई कट जाते और बल्ब नहीं जलता है और जब इसको छोड़ दिया जाता है जब यह बाहर निकल जाता है यह वाली पत्ती ऊपर से नीचे तक को टच करवा देती है जिससे जातेएगा क्योंकि देखेंगे जाता है यहां पर जब बल्ब को मिल रहा है वंत दिया जाएगा देखे अब तक OLP लगती थी लेकिन इस वाइरिंग में OLP नहीं लगी होई है इस वाइरिंग में OLP नहीं लगी है तो यहां से ले करके आएंगे इसको E1 point में Face की supply को देना होगा बस relay के E2 में neutralर E1 में Face और यहां से इस relay को direct अठाके wisely मिल जाएगा जिससे common को common में supply मिल जाएगी रुनिंग को 양 के और starting को चार्टिंग में डारेक्ट supply मिल जाएगी और इसके अंदर OLP अंदर से लगी होती है हमें अलग से लगाने के कोई जरूरत नहीं होती है तो इस प्रकार से वाइरिंग बहुत सेंपल तरीके से हो सकता है कि नियूटल डायरेक्ट थर्मो स्टेट के एक पॉइंट में उसी पॉइंट से डोर स्विच को डोर स्विच का अगला बल्ब को और बल्ब का अगला पॉइंट फेस को दे दिया जाता है इस तरह से वाइरिंग कंप्लीट हो जाती है हमारे और इसको बॉक्स टाइप रिले को फिर सिधे तरीके स्लगा दिया जाता और यह कारेक करता रहता है तो वीडियो कर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें